मौनसून का मौसम काफी ज्यादा लुभावना होता है लेकिन मौनसून के मौसम में ज्यादा तेल मसाले वाला या पिर चटपटा खाने का भी मन करता है और कई बार इसी वज़े से हमारी स्किन पर काफी ज्यादा प्रॉब्रम साजाती है आई ही जानते हैं मेरी आज के इस वीडियो के द्वारा के अगर आपको मौनसून का मौसम पसंद है या फिर स्ट्रीट फूट काफी ज्यादा बिखने लगता है आपको इसी तेल मसाले वाले खाने से थोड़ा सा परहिस करना है क्यूंकि कई बार मौनसून के मौसम में बैक्टिरिया और फंगल इस खाने पर चिपक जाती है और फिर हम उसे ही कंस्यूम करते हैं जिसकी वज़े से स्केन प्रॉब्लम का खत्रा काफी हद तक बढ़ जाता है अगर आप मौनसून के मौसम को अच्छे तरीके से इंजॉय करना चाहती है तो पित बढ़ाने वाली ड्रिंक्स का सेवन बिलकुल मत करिए आप फ्रूट जूस का सेवन कर सकती है या फिर नीमू पानी नारियत पानी या फिर सादे पानी का सेवन कर सकती है ज्यादा ड्रिंक्स का सेवन या फिर कोला बगेरा का सेवन ना करें टिप नमबर थ्री बारिश के मौसम में कई बार कई लोगों का मन करता है बारिश में भीधने का लेकिन बारिश में भीधने की वज़य से भी कई लोगों की तुचा पर rashes पर जाते हैं अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटिव है और बारिश की बुंद लगते ही आपकी तचा बहुत ज्यादा बेकार हो जाती है तो आपको अपने शरीर को बारिश की बुंदों में गिला नहीं करना चाहिए टिप नमबर फोर अपने आपको हाइडरेट रखना भी बहुत ज्यादा जरूरी है पूरे दिन के अंदर परियाप पानी की मातरा पीजे ताकि आपको पूरे दिन के अंदर आपकी शरीर के अंदर पानी की कमी पिल्कुल ना हो सके सो दोस्तों ये है आसान से तरीके मौनसून के मौसम को इंजॉय करने के और वो भी अपनी त्वचा का खयाल रखते हुए इन्हें जरूर आजमाईए और ध्यान में रखिए मेरी ब्यूटी और हेल्स से रिलेटिट वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सबस्क्राइब कीजी